एक, ये भी पंद्रह रिपीटेशन का होगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि इसमें कितना घुटना इनका मुड़ रहा है, पूरा मोड़िए। अभी इनका घुटना पूरा इतना मुड़ रहा है, है ना। छः सात दिन हो चुके हैं हमको घुटना मोड़ते हुए, तो हमने इतना मोड़ रखा है। अब इसके बाद हम एक्सरसाइज और कर रहे हैं, हम आपको पूरा दिखाने वाले हैं। इस समय इनका पैर इतना मुड़ रहा है, ठीक है, यानी कि ये सही से बैठ भी नहीं पा रहे हैं। अगर आपका भी इस तरह मुड़ रहा है तो आप इस वीडियो को पूरा देखो और आपके काफ़ी काम आएगा। तो मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा घुटना मोड़ता हूँ और आपको आसानी से समझाता हूँ। पहले हम किसी भी टॉवल का इस तरह से एक रोल बना लेते हैं जो कि हम पैर के नीचे रखते हैं, ठीक है। इस तरह से उठाइए, ओके, रख लीजिए। अब पैर मोड़िए अपने आप से, दस बीस बार पैर ऐसे पेशेंट खुद चलाता है। उसके बाद थोड़ा पैर ढीला हो जाता है। हमने जो भी सिकाई की है, इससे पहले हमने पैराफिन वैक्स सिकाई की थी, तो पैर थोड़ा सा मुलायम हो जाता है, गर्माहट होती है उसकी, है ना। और एक चीज़ और, ये देख सकते हो इनकी मोड़ना, ये काफ देख सकते हो इधर साइड से हो गई, क्रैम्प है ना, इधर से पहुंच गई है साइड से, ये यहाँ पर होने की जगह। तो ये जो है सारा खेल Fracture के बाद का है, तो ये मसल्स भी वीक है। इसको हम जब एक्सरसाइज करेंगे फिर इसको स्ट्रेच करेंगे तो ये बराबर हो जाएगी, ठीक है। तो किसी के पैर में ज़्यादा टेढ़ा पना आता है, मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है, जाके आप आई बटन पे देखना, उस पैर में कितनी सारी दिक्कत है। जो पैर बिल्कुल भी ऊपर से भी टूटा था, यहाँ से भी टूटा था, ओपन Fracture था, पटेला उसमें है नहीं, तो समझ लो पैर बिल्कुल सीधा था वो, है ना। आप वो वाली वीडियो आके देखो तब आपके समझ में आएगा। आई बटन पे एंड स्क्रीन कार्ड पे उसका मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो मैं इसको मोड़ता हूँ, तो पहले हल्के हल्के ऐसे चला लेता हूँ। इसके वीडियो को बिल्कुल मत करना, क्योंकि मैं पूरा इसमें एक्सरसाइज करके दिखाने वाला हूँ, बिना किसी ऑपरेशन, बिना किसी दवाई के, कि घुटने को कैसे मोड़ते हैं। ऑपरेशन हुआ हो या कोई Fracture हुआ हो, प्लास्टर लगा हो, तो घुटना मोड़ने की मैं आपको विधि बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम ऐसे करके दस पंद्रह बार चला लेते हैं। इसके बाद अभी ये बहुत लाइट वेट एक्सरसाइज कर रहा हूँ मैं, केवल नॉर्मल चला रहा हूँ पैर को, ठीक है। इसके बाद मैं नेक्स्ट जो भी सेकंड वाला जो है हम स्टेप करने वाले हैं, अभी वो सेकंड साइड लगाने वाले हैं, इसमें रिपीटेशन बढ़ाएंगे और जो है उसमें थोड़ा सा फोर्स भी बढ़ाएंगे। तो ये सब डिपेंड करता है Fracture पे, Fracture किस टाइप का हुआ है, Fracture जुड़ चुका है या नहीं जुड़ चुका है, और Fracture पूरा जुड़ चुका है या फिर थोड़ा बहुत जुड़ा है, उसके आधार पे हम फोर्स लगाते हैं, उसी के आधार पे हम मोड़ते हैं। और सारा कुछ डिपेंड एक्सरे पे और bone पे करता है कि bone की अभी हेल्थ क्या है, है ना। तो ऐसा नहीं कि सारे पेशेंट एक सा फोर्स लगा के हम सबको मोड़ते हैं, तो हर किसी का अलग-अलग हो सकता है। किसी की bone ज़्यादा टूटी होती है, किसी की कम, किसी की प्लेट से काम चला होता है, किसी की रॉड या फिर किसी का स्क्रू या फिर किसी का केवल प्लास्टर से। यहाँ तक कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं किसी की छोटी मोटी क्रैक होती है तो वो रेस्ट कर लेते हैं या ब्रेसेस बांध लेते हैं, उससे भी जो उनका ठीक हो जाता है।
तो जनरली फ्रेंड्स मैंने एक जो है पहला सेट ऐसे नॉर्मल चला के दिखा दिया है और केवल मैं आपको ट्रीटमेंट के आधार पे ये बताना ज़रूर चाहूँगा कि मैं पूरे पूरे सेट आपको करके नहीं दिखाने वाला हूँ, थोड़े थोड़े से स्किप करूँगा बीच में, जैसे एक दो चार आठ दस पंद्रह ऐसे करके बीच में थोड़ा सा, जिससे आपको वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, आप ज़्यादा बोरिंग ना हो। तो ये जनरली दूसरा साइड है, इसमें थोड़ा सा फोर्स बढ़ाएंगे और यहाँ पर आके हाथ को यहाँ रखते हैं और यहाँ से ऊपर की ओर थोड़ा पावर लगाते हैं और थोड़ा सा पेशेंट के एक्सप्रेशन पे भी ध्यान रखते हैं, पेशेंट बहुत ज़्यादा दर्द ना आप समझे है ना, उसी हिसाब से करते हैं। दो, ऐसे हम पंद्रह बार मोड़ेंगे, तीन, चार, दस, चौदह, पंद्रह, चलाइए। तो इस तरह से मैंने दूसरा साइड भी कर दिया है। बाकी आपने देखा कितना आसान था करना, लेकिन ये सारा खेल मैंने आपको बताया एक्सरा देख के ही किया जाता है, है ना। जो भी है ये एक्सरसाइज है, अगर आप खुद से एक्सपर्ट बनते हैं तो मैं ज़रूर कहूँगा आपसे कि पहले आपको एक्सरे देखना आना चाहिए, है ना, ऐसे कोई भी एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए। बाकी हमारे क्लिनिक पे आप आ सकते हो, डायरेक्ट कॉल के लिए हमसे अप्लाई कर सकते हो, नीचे लिंक हमने दिया है। ट्रीटमेंट के लिए भी हमने लिंक दे रखा है नीचे, आप जाके केवल उसी से आप अपने चाहे तो क्लिनिक का अपॉइंटमेंट ले सकते हो, चाहे तो कॉल का अपॉइंटमेंट ले सकते हो और हमारे क्लिनिक पे डायरेक्ट आ भी सकते हो। तो बहुत ही आसान है, जाके आप अभी अपॉइंटमेंट बुक कीजिए। <clears throat> बाकी घुटने में कैसे कैसे करके मैं भी आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। थर्ड स्टेप, अब मैं तीसरा सेट करने वाला हूँ, ठीक है। मैंने दो सेट कर दिए हैं, इस तरह से मैं चार सेट करूँगा, लेकिन मैं आपको तीन तक ही दिखाऊंगा। अब ये तीसरा सेट है, इसमें थोड़ा सा और फोर्स बढ़ाएंगे, एक, और चार से पाँच सेकंड ऊपर होल्ड रखेंगे, दो, ग्यारह, चौदह, पंद्रह। ये मैंने तीसरा सेट पूरा कर दिया है। फिर से पेशेंट को चलाने के लिए कहता हूँ। इस तरीके से जो है मैं तीन सेट पूरे कर चुका हूँ। बाकी अगर आप ये जानना चाहते हो कि घुटने को कैसे करके मोड़े, तो मैंने पूरा इसके ऊपर एक कोर्स बनाया है, जाके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। सिंपल तरीके हैं, बहुत आसान तरीके हैं, आप घर पे भी ट्राई कर सकते हो उस मेथड से जो मैंने आपको बताया है। जाके आप अभी डाउनलोड कीजिए, बहुत मेहनत लगा है उस कोर्स को बनाने में, तो आशा करता हूँ आप जाके उसको ज़रूर डाउनलोड करेंगे। पीडीएफ है, उसमें आपको बहुत कम पेज की पीडीएफ है, आसानी से समझ जाएंगे कौन-कौन सी एक्सरसाइज कैसे करनी है, कितनी बार करनी है। जाके आप ज़रूर डाउनलोड करें, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। बाकी आप हमारे जो फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह पे भी जुड़ सकते हो।
इस तरह से मैंने तीन सेट पूरे कर दिए हैं। एक बात और कहूँगा, जब घुटने को मोड़ते हैं तो ये देख लें कि स्किन कितनी टाइट है, कहीं टेंडन तो टाइट नहीं है। कभी कभी टेंडन बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है या फिर काफ बहुत टाइट हो जाती है, है ना, इसका भी थोड़ा ध्यान रखते हैं। बाकायदा मैंने तीन सेट पूरे कर दिए, इसके बाद मैं पेशेंट से सीधा लेटने को कहूँगा। अब एक बात और, किसी किसी का पैर सीधा नहीं होता है, किसी किसी का पैर सीधा नहीं होता है तो वो जाके आप आई बटन पे वीडियो देखना, उसमें घुटना मोड़ने वाला तरीका ही बताया है, पैर को सीधा करने वाला भी तरीका बताया है। किसी किसी का पैर इतना ऐसे करके रहता है तो उसको सीधा करने का तरीका भी बताया मैंने, ठीक है। बाकी अब करते हैं पटेला मोबिलाइजेशन टेक्निक को अप्लाई, है ना। पटेला ये होती है कटोरी, बिलिया, चटनी जिसे भी बोलते हैं अपनी भाषा में, जो भी बोलते हैं, आपकी भाषा में क्या बोलते हैं कमेंट में बताना। अब इसको हम चलाएंगे, इसके चार मूवमेंट करेंगे, एक तो अंदर साइड मीडियल साइड और एक बाहरी side outer side lateral side, एक जो है अपर साइड जो है ना, एक इंफीरियर साइड नीचे की साइड करेंगे। इसके चार मूवमेंट करेंगे और इसको ऐसे करके जब पैर नॉर्मल होगा तो ये हल्की सी चलेगी भी, ऐसे करके देखो चल रही है अभी पटेला ऐसे ऐसे करके, मतलब ये मूव हो रही है। किसी किसी के मूव नहीं होती, इसके कारण भी जो है घुटना नहीं मुड़ता है। तो पटेला को डेली हम जो है मोबिलाइजेशन करेंगे तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, ऊपर से नीचे की ओर, नीचे से ऊपर की ओर हम इसको मूव करेंगे, और इधर से ऐसे साइड से इधर की ओर, बाहर की साइड, और बाहर से दो उंगलियों से अंदर की साइड। तो ये बहुत ही सिंपल है। बाकायदा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हों, है ना। काफ़ी मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। तो इस तरह से आप जो है हमारे मनोबल को बढ़ा सकते हो, लाइक करके, शेयर करके लोगों को इन्फॉर्मेशन, है ना, और अच्छे अच्छे कमेंट करके। तो इस तरह से आप जो है इसको मोबिलाइज करना है, चार से पाँच मिनट इसको मोबिलाइज करना है आपके लिए रेगुलर सुबह और शाम, ठीक है। एक तो ये हो गया बाकायदा। अब चलते हैं हम इसको जो है साइड से बिठा के हम पैर को मोड़ेंगे।
ये सब एक्सरसाइज का तभी आपको फ़ायदा मिलेगा जब आप ये मेडिकेटेड पैराफिन वैक्स का इस्तेमाल कर रहे हो। अगर ये आपके पास नहीं है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, अभी ऑर्डर कर लो।
हम इसको साइड से पैर को मोड़ते हैं, चला लो थोड़ा सा, यहाँ हाथ रख लो, इस तरह से हाथ को यहाँ पर लगा के चलाते हैं। बाकी एक बात जरूर ध्यान रखना, अभी हम इसमें जो फोर्स लगाने वाले हैं वो भी बड़ा हिसाब से लगाया जाता है ना, वो एकदम ये नहीं बहुत ज़्यादा फोर्स लगा दिया पहले साइड में भी, जैसे हमने उन साइड में फोर्स लगाया है ऐसे ही हम स्टार्टिंग करेंगे यहाँ पर, है ना। पहले में थोड़ा सा, फिर दूसरे में थोड़ा सा और बढ़ाएंगे, तीसरे में थोड़ा सा और बढ़ाएंगे। हमें पता है बोन, bone की क्या हेल्थ है इनकी, हमने एक्सरे देखा है तो हम जाके घुटने को मोड़ रहे हैं। तो बिना एक्सरे देख के कोई भी प्रयास मत करना है ना। और अच्छा रहेगा कि आप physiotherapist से एक्सरसाइज कराओ, उसमें आपको अच्छे से पूरा जो है रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम होता है, पूरा मेंटेन करके जो है आपको घुटने की बेंडिंग कर देंगे। तो अब रेंज ऑफ मोशन एक्सरसाइज हम बढ़ाने जा रहे हैं। अब इसके जो है पहले सेट को हम करेंगे, इसके, इसके भी चार सेट करने हैं, लेकिन मैं आपको ऐसे दो या तीन सेट आपको बना के दिखा दूंगा जिससे आप समझ जाएंगे और आप वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, ठीक है।
छोड़िए। तो मैं वैसे तो इस साइड से मुझे ऐसे करके खड़ा होना चाहिए, ठीक है, लेकिन कैमरे के साइड से मैं दिखूँगा नहीं, तो मैं आपको दिखाने के लिए इस साइड से खड़ा हो जाता हूँ, अपोजिट साइड से फोर्स लगाता हूँ, लेकिन आपको उस साइड से खड़ा होना है, इस साइड से ऐसे करके, ठीक है। डायरेक्शन ये रहेगा, लेकिन मैं यहाँ से अभी बैंड करता हूँ जिससे आपको क्लियर दिख पाए। तो वीडियो बनाने के लिए कई बार जो है बहुत सारे व्यू ऐसे होते हैं दिखाने पड़ते हैं आपको, है ना, समझाना पड़ता है। तो इसमें जो है थोड़ा सा फोर्स लगाएंगे इसमें पहले साइड में, एक, ये भी पंद्रह रिपीटेशन का होगा, दो, और फाइव सेकंड नीचे तक होल्ड करेंगे, यहाँ से नीचे को फोर्स जा रहा है, यहाँ से यहाँ पर दबाव डाल देते हैं, छः, चौदह, पंद्रह, ये पंद्रह हो गए हैं। अब इनसे हम करवाते हैं, है ना, थोड़ा इनसे चलवाएंगे। एक सेट हमने पूरा कर दिया है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जब तक तो आप वीडियो देख ही रहे हैं और वीडियो भावनाओं में भी खो गए हैं। तो <clears throat> और haddi कितने दिन में जुड़ती है, नहीं जुड़े तो क्या करें, प्लास्टर कितने दिन में कटता है, ये सब जानने के लिए आप आई बटन पूरी प्लेलिस्ट को देखिए। हर एक मैंने वीडियो को कवर किया है जिससे आपके कोई सवाल नहीं बचेंगे। और आप अगर घुटना बेंडिंग करवाना चाहते हैं तो हमारे क्लिनिक पे आ सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके आप वीडियो को पूरा देख के जो है नीचे जो अपॉइंटमेंट का लिंक दिया है वहाँ पर जाके फॉलो करके अपॉइंटमेंट लीजिए, कॉल करिए। कॉल के लिए मेरे से डायरेक्ट बात होगी, वीडियो कॉल, एक्सरे देखूंगा, आपको भी सजेशन कंसल्टेशन पूरा दूंगा। तो जाके आप अभी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। बाकी मैंने इसकी पीडीएफ को जो है मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, घुटना कैसे मोड़ सकते हैं आसानी तरीके से, बहुत मेहनत लगा पीडीएफ बनाने में, उसको जाके आप ज़रूर डाउनलोड करें। ये है दूसरा सेट, इसका एक हो गया, तीन, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, थोड़ा सा चला लेते हैं। ये दो सेट हो गए, है ना। इस तरह से हमको जो है चार सेट कर लेने हैं, ठीक है। वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है इसलिए मैंने आपको शॉर्ट में दिखा रहा हूँ। तो इस तरह से हमको चार सेट करने हैं सेम पोजीशन में। और इसके बाद आपके लिए जो मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं घुटने की, है ना, आप देख रहे होंगे कि ये घुटना थोड़ा सा पतला लग रहा है, तो इसकी मांसपेशियों को बिल्डअप करने के लिए हम वेट बांधेंगे। देखो इस तरह से, ये वेट को खरीदने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप आसानी से ऑर्डर करके मंगा सकते हो, या फिर इसकी जगह आप किसी ईंट को भी रख सकते हो, ठीक है। अच्छा रहेगा वेट का बांधो, अच्छी तरीके से मुड़ जाएगा, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। जाके आप डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, ऑर्डर कीजिए अभी इसको और अभी परचेस कर सकते हो, ठीक है। ये वन के जी का है और वन के जी का ये आप लेना ज़्यादा बेस्ट रहेगा।
ठीक है, इस तरह से हम जो पचास साठ बार चला लेते हैं, है ना। पंद्रह पंद्रह के इसके भी सेट बना लेते हैं, पंद्रह बार जब हो जाता है ऐसे करके तो हम रेस्ट करते हैं, फिर पंद्रह बार चला लेते हैं, फिर हम रेस्ट करते हैं, ऐसे करके हम पचास बार तक चला लेते हैं, पंद्रह तीन पैंतालीस, पचास बार चला लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं साइड से बैठने वाली एक्सरसाइज करेंगे। देखो इतना बैठ पा रहा है घुटना, देखो इतना बेंड हो रहा है अभी, है ना। इसके अलावा अभी पूरा बेंड करने के लिए हम डेली डेली प्रयास करेंगे और पेशेंट अभी गलत पोजीशन में बैठ रहा है तो इसलिए ऐसे ना बैठे, अब दीवार से चिपक के हमको स्ट्रेट बैठना है, ऐसे ऐसे बैठना है, ठीक है, ऐसे नहीं बैठना है, ये गलत पोजीशन है। तो हमारे घुटने पे अब मुड़ेगा ही नहीं घुटना, हम तो ऐसे मुड़ रहे हैं ऐसे करके, हम जब ऐसे बैठेंगे तो हमारा घुटना मुड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हो पेशेंट को आगे जितने थोड़ा सा फैलाओ पैर, शोल्डर जितने फैलाना है हमको पैर, और हमको नीचे बैठना है, ओके। ऐसे हमको जो है तीस बार बिठाना है पेशेंट को कम से कम। तीन, चार, सामने देखो, पाँच, थोड़ा सा स्किप करता हूँ, दस, पच्चीस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। इस तरह से हमने तीन सेट कर लिए हैं, वो तीन सेट कर लिए हैं तीस बार, तीस रिपीटेशन के। बाकी आप इस तरह से मोड़ेंगे घुटना तो आपका जरूर मुड़ेगा, है ना। अगर आपको फिर भी नहीं मुड़ता तो आप जल्दी हमसे कांटेक्ट कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप अभी जो है अपॉइंटमेंट लीजिए, अगर आपका घुटना नहीं मुड़ रहा है, आप प्रयास कर रहे हैं तो हमसे डायरेक्ट आप कॉल पे बात कीजिए, अपॉइंटमेंट लिंक डिस्क्रिप्शन मैंने दे रखा है, कॉल पे ही बात हो जाएगी। एक्सरे दिखाना, आपकी प्रॉब्लम का जरूर समाधान होगा। हमारे क्लिनिक पे आके घुटने को मुड़वा सकते हैं। मैं मिलता हूँ किसी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए एंड स्क्रीन कार्ड के वीडियो देखिए, तब तक के लिए बाय।